ये गाईज वेलकम तो यूप्यसी विद्या आज हम बात करने वाले हैं फाइफ तरह के बारे में जो की होते हैं हेबियस कॉर्पस, मैंडेमस, सेटरोरी, प्रोहिबिशन और क्यों वेरेंटो तो आएए एके करके सारे रिट्स देखते हैं आप यहां पर देख सकते हैं कि हमारा पैंडा बहुत साड है तो आएए देखते हैं क्यों साड है यह कह रहा है यह रिट्स आखिर होता क्या है फाइफ दिफरेंट टाइपस ओ रिट्स क्या होते हैं हर एक का एग्जांपल क्या होता है और उनका क्या परपस होता है तो हमारा छोटू आता है और कहता है पैंडा यार तू साड मतो मैं बताता हूँ तेरे सारे questions के answer तो आईए हम पैंडा के पहले question का answer देते हैं कि RIT क्या होता है तो RIT is an order of the court enforcing compliance on the part of those against whom the RIT is issued मलब जिसके खिलाव हम RIT issue कर रहे हैं उसके लिए court एक order issue करता है और उस order में जो भी लिखा होता है वो मानना होता है दूसरी party को ये कैसे cases हो सकते हैं जैसे कोई public official है तो उसको कोई duty perform करनी है वो compulsory है उसके लिए या फिर inferior court अगर अपने jurisdiction के बाहर जाके कोई judgment दे रहा है तो वो जो है superior court उस judgment को cancel कर सकता है फिर हमारे constitution में दो आर्टिकल दिये हुए आर्टिकल 32 और 226 तो आर्टिकल 32 के अंदर supreme court fundamental rights के लिए रिट issue कर सकता है और आर्टिकल 226 के अंदर high court जो है fundamental rights के enforcement के लिए प्लस जो legal ordinary legal laws होते हैं उसके लिए रिट्स issue कर सकता है तो high court has a wider jurisdiction than supreme court क्योंकि वो fundamental rights और legal laws के लिए इशु करता है जबकि supreme court से fundamental rights के लिए इशु कर सकता है रिट बिटे में जो है रिट्स को perorogative रिट कहते हैं क्योंकि ये king issue करता है और USA में रिट्स कहां mentioned है common law और statue में और इंडिया में कहां पे हैं वो है constitution में आर्टिकल 32 और 226 तो आईगे देखते हैं five types of richs क्या होते हैं एक होता है habeas corpus, mandamus, setorory, prohibition and cure warrant तो habeas corpus अगर कोई person illegally या unlawfully detained कर लिया गया है उनके cases में उनको release कराने के लिए use होता है mandamus यानि कि supreme court जो है एक public official को बोल सकता है कि तुम अपनी public duty perform करो setorory यानि कि superior court अपने inferior court या quasi judicial authority ने जो order पास किया है वो अगर उरिसके jurisdiction के बाहर है तो बोल सकता है कि तुम अपने सारी case की proceedings जो है वो हमको transfer कर दो और मैं तुमारे judgment चेक करूंगा वो valid है कि नहीं prohibition यानि कि superior court अपने inferior court या quasi judicial authority को order इशू करता है कि ये तुमारा case की proceedings तुमारे jurisdiction के बाहर जा रही है इसलिए proceedings यहीं पर बंद करो क्यों वोरिंटो यानि कि supreme court जो है किसी भी public office holder को बोल सकता है कि किस basis पे तुमारा appointment किया गया है मुझे उसका proof दिखाओ अपनी appointment का इस सारे रिंट्स को extraordinary remedies बोलते हैं क्योंकि ये court अपने discretion पर देता है यानि कि अपनी will पर अगर उसका will है तो ही वो ये grant करेगा तो basically अगर कोई alternative remedy present होती है तो generally supreme court directly ये रिंट्स issue नहीं करता है पहले alternative remedy को preference दी जाती है except in the case of habeas corpus अगर habeas corpus की case आ रहे हैं तो उसमें high court supreme court को अपना judgment देना ही देना है तो आईए बेखते हैं ये habeas corpus की rate क्या होती है habeas corpus एक Latin word है जिसका मतलब होता है to have the body अगर किसी person को unlawfully या illegally detained कर लिया गया है या arrest कर लिया गया है तो court एक order issue करता है detainer को और बोलता है कि detainee को court के सामने पेश करो और reasons बताओ कि तुमने उसको क्यो detain किया जो reasons जो है उसने detainer ने दिये अगर court जो है देखता है कि detainer ने unlawfully या illegally detain किया है detainee को तो detainee को खुला छोड़ दिया जाता है, रिलीस कर दिया जाता है, तो आईए कुछ examples देखते हैं, habeas corpus के, कि kink situations में यह रिट issue की जाती है, तो अचलिए मान लेते हैं, किसी दिन हम शाम को घर जा रहे हैं, अचानक से कही रास्ते में राइट हो जाएं, हम उस पूरी भीड में, जो राइटर से, उनके साथ मिक्स अप हो जाते हैं, अचानक से पुलिस आती है, और पूरी भीड को अरेस्ट कर लेती है, जिसमें आप भी शामिल है, आप इनोसेंट और कोई क्राइम नहीं किया, स्टिल आपको अरेस्ट कर लेती है, तो अब इस हाल में आप क्या करोगे, नेक्स इक्जांपिल है, कि मान दीजे, एक दिन पुलिस अचानक से आती है आपके घर में, और आपको बिना रीजन्स बताएं, अरेस्ट कर लेती है, फिर नेक्स होता है कि 24 घंटे के अंदर, मैजिस्टरेट के सामने पेशी होनी चाहिए, पुलिस वो भी नहीं करती है, तो अब ऐसी सिच्वेशन में आप क्या करोगे, तो इन दो सिच्वेशन में जो अरेस्टिक परसन है वो, या फिर अपरसन ऑन इस बिहाफ, वो एक रि अरेस्टिकल लीडर्स को डिटेन कर लिया गया था, विटाउट एनी रीजन, यह भी उस टाइम पर बहुत सरे हेविस कॉर्पस की पेटिशन फाइल हुई थी, तो यह हेविस कॉर्पस का जो रिट है, यह हमारा इंडिविजुल फ्रीडियम एंशुर करता है, और परसनल अथाइटिस के अगेंस्ट इशु किया जा सकता है, प्लस कोई प्राइवेट बोडी या प्राइवेट परसन उसके अगेंस्ट भी इशु किया जा सकता है, यह बहुत इंपोर्टेंट है, तो अब अगर कोई यह रिट को जो है, डिसोबे करता है, नहीं मानता है, तो उसक तो person detained किया गया है, उसको release करवा सकता है. As a remedy, court जो एक और काम कर सकता है, case to case basis पे, वो compensation अवाइड कर सकता है, detainee को. Supreme Court ने habeas corpus का scope wide कर दिया है, और उसके कुछ और use cases है, जैसे कि prisoners को ले के. तो जेल में कही बार जो है, prisoners के साथ inhuman behavior होता है, क्रुएल ट्रीटमेंट किया जाता है उनके साथ तो ऐसे में उनकी लिबर्टीज को प्रोटेक्ट करने के लिए भी ये रिट फाइल की जा सकती है इस रिट में एक चीज़ है कि प्रिजनर का ज़ो है जरूरी नहीं है कोर्ट में पेश होना next example है हमारा डावरी के cases में बच्चे के custody को लेके तो मान लीजिए एक Y आदमी है और एक X औरत है ये Y आदमी का कुछ criminal background है और वो X से शादी कर लेता है लेकिन अपने criminal background के बारे में नहीं बताता इनकी शादी से एक बच्चा होता है तो बच्चा होने के बाद X के उपर ना नानी ले जाते हैं तो इस चक्कर में Y क्या करता है वो एक petition फाइल करता है कोईट में हेबियस कॉर्पस की कि बच्चे की custody जो है उसको मिलनी चाहिए ऐसे में कोईट जो है वाई का past background देखता है और बच्चे का welfare देखता है कि उसकी भलाई किसमे है तो finally वो custody जो है बच या फिर we order कैसा order Supreme Court जो है किसी भी authority को बोल सकता है जिसकी कोई public duty है कि तुम अपनी public duty सहीर से perform करो तो authorities कैसी हो सकती है कोई government हो सकती है कोई corporation हो सकती है कोई subordinate court हो सकता है या फिर कोई भी ऐसी public authority जिसकी कोई public duty होती है तो अगर कोई जो है public official अपनी public duty perform ना करे तो क्या होता है तो जो हमारा right to individual है वो in cases में वाइलेट होता है तो ऐसे में court जो है order कर सकता है उस authority को कि तुम अपनी public duty perform करो तो यह एक तरह का judicial control है administrative lapsus के उपर यह कुछ examples देखते हैं mandamus के तो पहला है state of MP वर्स जीसी मंडवारा case of 1954 तो मान लीजी एक licensing officer है जिसकी public duty होती है कि वो licenses issue करे तो यानि अगर आप जो है कोई license लेने जाते हो for example drug license अगर आप कोई दवाई की दुकान चलाते हो तो अगर आप सारी necessary conditions fulfill कर रहे हो और उसके बावजूद आपको license dual licensing officer issue नहीं कर रहा है तो ऐसे में आप क्या करोगे त तो ऐसे में आप एक mandamus की written petition file करोगे इसी तरह और हो सकता है जैसे कोई state agency है उसका काम है public information release करना वो अगर ऐसा ना करे तब भी mandamus की written file की जा सकती है अब अगर कोई subordinate court है और वो reporters को जो है entry मना कर दे कि reporters जो है इस trial को जो है नहीं cover कर सकते तब भी written petition file की जा सकती है mandamus की तो कोई उसको follow नहीं कर रहा है तब जो है superior court inferior जो भी वो authority है उसको बोल सकता है कि अपनी public duty perform करो mandamus की एक restriction भी होती है किस case में यह issue नहीं किया जा सकता तो जहां कहीं भी कोई matter आता है domestic matter आता है कोई private person या institution का for example मान लीजिए आपके घर में कोई नौकर काम कर रहा है तो इन cases में यह mandamus की rate file नहीं की जा सकती कि तुम अपनी duty perform करो हमारी next rate है ceterory ceterory का मतलब होता है to certify यानि मान लीजिए inferior code या quasi judicial authority ने अपने jurisdiction के बाहर जाके कोई order या judgment पास किया है तो ऐसे में superior code उसको बोलेगा कि तुमारे अभी तक के जो भी case के proceedings है वो मेरे को transfer कर दो और मैं check करूँगा कि तुमारा judgment जो है वो सही है या गलत तो अगर judgment जो है वो गलत हुआ तो जो भी उसने judgment पास किया था वो cancel कर दिया जाएगा नेक्स्ट पॉइंट है सेटेरोरी की रिट सुपरवाइजरी है ओरिजिनल जुरिस्दिक्शन के अंदर आती है कोईट के it does not come अंडर दी अपिलेट जुरिस्दिक्शन प्रोहिबीशन की जो रिट होती है वो सेटेरोरी की प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव दोनों होती है प्रिवेंटिव कैसे क्योंकि उसको जुरिस्दिक्शन के बाहर नहीं जाने देता हो क्यूरेटिव order जो है वो cancel किया जा सकता है अगर वो null and void पाया जाता है फिर जो satanory की rate है वो order देने के बाद ही issue किया जा सकता है जबकि जो prohibition की rate है वो जब proceedings चल रहेंगे तब ही deliver किया जा सकता है next rate है prohibition जिसको stay order भी बोलते हैं तो मान लीजिए जो है कोई inferior code या quasi judicial authority है वो अपने jurisdiction के बाहर जाके कोई case की proceedings चला रहा है तो ऐसे में superior code बीच में interfere कर सकता है और उसको बोल सकता है कि अपनी proceedings तुम case की यहीं पर बंद कर दो तो यह किसके खिलाब issue किया जाता है judicial authorities या फिर quasi judicial authorities के against तो prohibition की रिट जो है वो उससे preventive होती है क्योंकि वो case proceedings वहीं पर बंद करा देती है जबकि सेटेरोरी की हमने देखा था preventive और curative दोनों होती है क्योंकि order देने के बाद अगर वो जो है गलत पाया जाता है तो उसको order cancel किया जा सकता है रिट जो है prohibition की वो जब case proceedings चल रही है तब ही issue किया जाता है जबकि सेटेरोरी order deliver होने के बाद issue होता है नेक्स रिट है हमारी क्यों और इंटो उसका मतलब होता है what is your authority यानि कि supreme court जो है किसी भी public office holder को ये बोल सकता है कि तुम अपनी appointment का proof दिखाओ यानि तुम्हें इस post पे कैसे appointment किया गया उसका कोई proof है कोई भी letter appointment letter कुछ है तुमारे पास अगर जो है supreme court पाता है कि जो appointment है इस post पे वो bogus है वो सही नहीं है तो वो public office holder को बोल सकता है कि तुम अभी की अभी ये post खाली करो अब देखते है appointment जो है वो दो तरह की होती है de jour and defacto, de jour का मतलब होता है कि public office holder एक तो qualified है उस post के लिए प्लस वो law के हिसाब से ये post hold कर रहा है, de facto का मतलब होता है कि public office holder qualified तो है इस post के लिए पर वो law के हिसाब से यह post hold नहीं कर रहा है, वो सिर्फ एक fact के हिसाब से hold कर रहा है तो आई एक्जाम्टल देखते हैं D0 और D facto के तो सबसे पहले D जूर, जब कभी किसी public office holder को appoint किया जाता है तो appointing authority उसको एक appointment letter देती है as a proof कि हम तुम्हे officially इस post पे appoint कर रहे हैं यानि law के हिसाब से appoint कर रहे हैं तो यह हो गया D जूर, D facto मतलब माल लीजे कोई senior officer आता है और आपको बोलता है कि कल से तुम यह post join कर लो, सिर्फ verbally बोलता है कोई भी appointment letter issue नहीं करता है तो यानि कि आप यह office सिर्फ एक fact के हिसाब से क्योंकि उसने आपको verbally बोल है आप hold कर रहे हो, law के हिसाब से आप यह post hold नहीं करते हैं तो यह हो गया D facto appointment So this rate prevents bogus appointment It keeps a check on the executive that it does not appoint any undeserving person to the public office and it has one restriction that it does not apply to the private authority or private post it is only of public nature यानि जो भी public offices हैं सिर्फ उसके उपर यह लागू होता है So thank you guys for watching the video हमाई चैनल को subscribe करना ना भूले वीडियो को like करें, share करें, comment करें, बताएं कैसा लगा और notes डाउनलोड करने के लिए वीडियो description में लिंक दिया हुआ है So thank you guys for watching the video